Hello learners, welcome to the Vani classes. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे bEd 2nd semester के सब्जेक्ट learning and Teaching में हमारी यूनिट थर्ड का topic that is concept of teaching, principles and maxims of teaching. तो इस टॉपिक को हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, बट उससे पहले आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ do subscribe, क्योंकि आगे भी आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आने वाली हैं। और पहले भी हम bEd 2nd semester के अदर सब्जेक्ट्स की वीडियोस भी बना चुके हैं, तो आपको क्या करना है, उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। प्लेलिस्ट वाइज सभी सब्जेक्ट्स की वीडियोस हैं, आप वहां से उन सभी वीडियोस को भी देख सकते हो। तो चलिए अभी शुरू करेंगे हमारा टॉपिक। सबसे पहले हम देखेंगे कि what is the concept of teaching, teaching है क्या, ठीक है। So the word teaching derived from to teach which means to instruct. So जो वर्ड है टीचिंग, ये किस वर्ड से डिराइव किया गया है, टू टीच। और टू टीच का मतलब होता है कि टू इंस्ट्रक्ट, यानी कि इंस्ट्रक्शंस देना, उसको कहा जाता है teaching. Okay, and teaching is a process that facilitates learning. Teaching वो प्रोसेस है जो लर्निंग को फैसिलिटेट करती है। साथ ही teaching is the art and science of helping others to grow in their knowledge and understanding. साथ ही टीचिंग वो कला है, वो विज्ञान है जिसमें हम दूसरों की हेल्प करते हैं उनको ग्रो करने में, उनके नॉलेज को ग्रो करने में या फिर उनकी अंडरस्टैंडिंग को ग्रो करने में। And it is a communication between two और मोर पर्सन। जो टीचिंग है ये टू वे प्रोसेस होता है, क्योंकि जो हमारी कम्युनिकेशन है वो भी टू वे प्रोसेस है, एक पर्सन अकेला कम्युनिकेट नहीं कर सकता है। तो उस तरह से ही टीचिंग में भी दो या फिर दो से अधिक पर्सन जो होते हैं वो कम्युनिकेट करते हैं। ओके, क्योंकि हम सिर्फ एक सिंगल बच्चे को भी टीच कर सकते हैं, साथ ही अगर ग्रुप हो स्टूडेंट्स का तो हम उनको भी टीच करते हैं। So that's why teaching is a communication between two और more person. Okay, next point, teaching is shaping one's thought and action, giving instructions and performing practices that create a new behavior and capacity. Okay, so teaching क्या है, इसमें हम किसी दूसरे के थॉट्स को शेप करते हैं। फॉर एग्जाम्पल हम अपने स्टूडेंट्स के थॉट्स को शेप करते हैं, साथ ही हम उनको इंस्ट्रक्शंस देते हैं जिससे कि उनका जो बिहेवियर है वो चेंज हो सके, एक नया बिहेवियर वो डेवलप कर सके, साथ ही उनकी जो कैपेसिटी है वो भी डेवलप हो सके लर्नर्स की। Okay, and it is a powerful weapon. जो टीचिंग है ये एक पावरफुल वेपन है, एक पावरफुल हथियार है, which have the power to change the world into new levels, जिसमें वो पावर है, वो शक्ति है कि वो हमारी दुनिया को एक अलग लेवल पर ला सकता है।
Teaching can be conducted in several methods based on the nature of subject and students. और जो टीचिंग है इसको हम अलग-अलग वे से करवा सकते हैं, जैसे प्रोजेक्ट मेथड हो गया हमारा, ह्यूरिस्टिक मेथड हो गया, लेबोरेटरी मेथड हो गया, प्रैक्टिकल वे से हम पढ़ा सकते हैं। बट ये डिपेंड करेगा सब्जेक्ट मैटर से। जैसे हमारी साइंसेज होती हैं, लाइफ साइंसेज होगी, फिजिकल साइंसेज होगी, तो वहाँ पर हम लेबोरेटरी मेथड या फिर जो हमारे प्रैक्टिकल वेज होते हैं उनका ज़्यादा यूज़ करते हैं। ओके, साथ ही स्टूडेंट्स पर भी डिपेंड करता है कि जो लर्नर्स हैं वो किस क्लास के हैं, उनका एज ग्रुप क्या है। ओके, तो ये हम कह सकते हैं कि ये हो गया हमारा concept of teaching. So concept में आप इतने से पॉइंट्स भी लिखोगे तो भी हो जाएगा, बट कई बार टू मार्क्स में भी आपसे पूछ लिया जाता है कि what is the concept of teaching, तो वहाँ पर भी आप इतना सा लिख सकते हो। ओके, अब हम देखेंगे कुछ डेफिनेशंस ऑफ टीचिंग। सो आप डेफिनेशंस को भी कॉन्सेप्ट में ही ऐड कर लेना, आप इसमें ऐड कर सकते हो तो भी क्वेश्चन आपका बन जाएगा, टू मार्क्स का भी बन जाएगा। अगर आप सिक्सटीन में लिख रहे हो तो भी आपने डेफिनेशंस तो लिखनी ही है। ओके, सो फर्स्ट डेफिनेशन आती है थॉमस ग्रीन की। So according to Thomas Green, teaching is the task of teacher which is performed for the development of child. Teaching क्या है? ये टीचर्स का टास्क है और इसको क्यों परफॉर्म किया जाता है? बच्चों के डेवलपमेंट के लिए। ओके, बच्चों के विकास के लिए जो टीचिंग है वो करवाई जाती है, ऐसा कहा थॉमस ग्रीन ने। अब सेकेंड डेफिनेशन आती है according to Clark, teaching refers to activities that are designed and perform to produce change in the students behaviour. Teaching में बहुत सारी एक्टिविटीज़ आती हैं जिनको डिज़ाइन किया जाता है या फिर उनको परफॉर्म किया जाता है ताकि हम स्टूडेंट्स के बिहेवियर को चेंज कर सकें। ओके, तो ये हमारी टू डेफिनेशंस हो गई थॉमस ग्रीन एंड क्लार्क की। ओके, यहाँ पर हमारा कॉन्सेप्ट हो गया। अब हम देखेंगे principles of Teaching कि जो टीचिंग है उसके सिद्धांत क्या हैं, शिक्षण के सिद्धांत क्या क्या हैं, ठीक है, किन प्रिंसिपल्स पर जो टीचिंग है हमारी वो बेस है। ओके, तो आपको फ्लो चार्ट बनाना ही है, मैं ऑलरेडी बोलती आई हूँ, जो लर्नर्स पहले से जुड़े हैं इस चैनल के साथ उनको पता है कि अगर हमने बीएड में अपना आंसर लिखना तो हमें फ्लो चार्ट बनाने ही पड़ेंगे, ठीक है, ताकि मार्क्स अच्छे मिलते हैं हमें। ओके, फर्स्ट आता है हमारा principle, principle of planning. So जो भी एक्टिविटी हम प्लानिंग से करते हैं, चाहे वो टीचिंग में हो या फिर किसी भी और जगह पर हो, वो हमारा काम अच्छी तरह से होता है, ठीक है, एक सिस्टमेटिक वे से वो काम चलता है। उस तरह से अगर हम टीचिंग में प्लानिंग करते हैं, जैसे हम अपना लेसन प्लान प्रिपेयर करते हैं क्लासरूम में जाने से पहले, तो हमारे जो पूरा क्लासरूम का प्रोसेस है वो ईजिली कंडक्ट होता है। ओके, और हम समझा भी सकते हैं जो हमने बच्चों को समझाना हो। इसलिए जो टीचिंग का प्रोसेस है इसमें प्लानिंग ज़रूरी है। ओके, पहले से ही प्लान करना पड़ता है कि हम क्या बच्चों को पढ़ाएंगे, किस तरह से पढ़ाएंगे, हमारे ऑब्जेक्टिव्स क्या होंगे, या फिर इवेलुएट हम किस तरह से करेंगे, हम क्वेश्चंस बच्चों को क्या देंगे। So this is first principle, principle of planning.
सेकंड आता है प्रिंसिपल ऑफ कोरिलेशन। कोरिलेशन का मतलब होता है कि हमने कोरिलेट करना है थिंग्स को। जैसे आपने पिछले कल कुछ टॉपिक पढ़ाया है उसको आप कोरिलेट करोगे आज के टॉपिक के साथ, तभी जो आपकी टीचिंग होगी वो सक्सेसफुल होगी और इफेक्टिव टीचिंग आप उसको बोलोगे। ओके, थर्ड आता है principle of learning by doing. Learning by doing का मतलब होता है कि जब बच्चे खुद कोई एक्सपेरिमेंट या फिर खुद कोई प्रैक्टिकल परफॉर्म करके सीखेंगे, खुद वो कंक्लूड करेंगे, तो उसको कहते हैं हम लर्निंग बाय डूइंग। मोस्टली जैसे साइंसेस में होता है, टीचर कोई एक्सपेरिमेंट परफॉर्म करवाते हैं, बच्चे उसका रिजल्ट निकालते हैं, तो उसको हम कहते हैं learning by doing. Okay, next आता है हमारा principle of individual differences. Individual differences का मतलब होता है कि जो क्लासरूम में सभी बच्चे हैं, फॉर एग्जांपल थर्टी बच्चे हैं क्लासरूम में, तो थर्टी बच्चे ही एक दूसरे से अलग होंगे, कोई भी बच्चा बिल्कुल एक दूसरे की तरह नहीं हो सकता है, ठीक है, सभी बच्चे एक दूसरे से डिफरेंट हो, तो उसको कहते हैं हम इंडिविजुअल डिफरेंसेस। अब टीचर को ये समझना है कि किस बच्चे की क्या नीड है, वो किस वे से पढ़ता है, उसका पेस ऑफ लर्निंग क्या है और उसको मैं किस मेथड से पढ़ाऊँ, ठीक है, तो उस हिसाब से टीचर पढ़ाएगा तो जो टीचिंग का प्रोसेस होगा वो इफेक्टिव होगा, नहीं तो इफेक्टिव टीचिंग हम उसको नहीं बोलेंगे अगर टीचर ने इंडिविजुअल डिफरेंसेस को नहीं समझा। अगर टीचर ने सभी बच्चों को सेम ही वे से पढ़ाया और फिर लर्निंग आउटकम्स अच्छे नहीं आ रहे हैं तो भी इफेक्टिव टीचिंग नहीं हुई। इफेक्टिव टीचिंग तब होगी जब टीचर ने सभी बच्चों की नीड को ध्यान में रखा और फिर उस वे से पढ़ाया। ओके, नेक्स्ट आता है प्रिंसिपल ऑफ काइंडनेस। अब टीचर जो है वो काइंड भी होना चाहिए, टीचर का बिहेवियर जो है वो बच्चों के प्रति रूड नहीं होना चाहिए। टीचर को हमेशा काइंड ही बिहेव बच्चों के साथ करना चाहिए, क्योंकि जो बिहेवियर टीचर का होता है बच्चे भी उसको ऑप्ट करना चाहते हैं, क्योंकि बच्चों के लिए टीचर जो होते हैं उनके वो रोल मॉडल की तरह काम करते हैं। इसलिए प्रिंसिपल ऑफ काइंडनेस जो है ये भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है in teaching process. Okay, next आता है हमारा principle of interest. Principle of interest कहता है कि जैसे जितने भी बच्चे आपकी क्लासरूम में सभी के इंटरेस्ट अपने अपने होंगे, सभी बच्चे अलग-अलग वे से पढ़ना चाहेंगे। कुछ बच्चे प्ले वे मेथड से पढ़ते हैं, कुछ लेबोरेटरी मेथड से पढ़ते हैं, कुछ लर्निंग बाय डूइंग से पढ़ना चाहते हैं। तो टीचर को उन सभी के इंटरेस्ट को ध्यान में रखते हुए अपना लेसन प्लान प्रिपेयर करना होगा ताकि सभी बच्चों की जो नीड्स हैं वो फुलफिल हों। ओके, सो इसलिए प्रिंसिपल ऑफ इंटरेस्ट जो है ये भी इंपॉर्टेंट है हमारी टीचिंग में। नेक्स्ट आता है प्रिंसिपल ऑफ डेमोक्रेसी। अब जो क्लासरूम है उसमें डेमोक्रेसी होनी चाहिए, यानी कि सभी बच्चों को बोलने का अधिकार हो। टीचर को ऐसा नहीं करना है कि जो बच्चे एवरेज से ऊपर हैं उनसे ही क्वेश्चंस पूछने हैं। टीचर को सभी बच्चों पर फोकस करना है, यानी कि जो बच्चे बिलो एवरेज हैं उनको नेग्लेक्ट कर देना है, नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए टीचर को। डेमोक्रेसी हो क्लासरूम में तभी जो टीचिंग लर्निंग का प्रोसेस होता है वो इफेक्टिव होता है।
ओके, नेक्स्ट आता है प्रिंसिपल ऑफ डेफिनेट गोल्स। अब गोल्स पहले सेट करने चाहिए, जैसे मैंने आपसे बात की कि हमारे जो ऑब्जेक्टिव्स हैं वो क्लासरूम में जाने से पहले ही टीचर सेट करता है। ओके, सो अगर गोल सेट होंगे तभी आप उन गोल्स को अचीव कर पाओगे। So this is principle of definite goals. Next one, principle of reinforcement and feedback. अब टीचिंग का जो प्रोसेस होता है उसमें रीइंफोर्समेंट एंड फीडबैक दोनों बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, क्योंकि अगर आप बच्चे को रीइंफोर्स करते हो, जैसे आपने बच्चों से कोई क्वेश्चन पूछा, फिर उसके बाद अगर आप बच्चे को रीइंफोर्स करते हो, उसको वेरी गुड बोलते हो, शाबाश बोलते हो, तो बच्चे में जो मोटिवेशन है वो डेवलप होती है। बच्चा दोबारा और अच्छा करना चाहता है कि मैम ने मुझे रीइंफोर्स किया, मैं आगे भी ऐसा अच्छा करूँगा ताकि मैम मुझे दोबारा से रीइंफोर्स करेंगी। ठीक है, साथ में फीडबैक भी इंपॉर्टेंट है, उससे बच्चों को पता चल जाता है कि मैं कहाँ पर मिस्टेक कर रहा हूँ, मेरी गलती कहाँ पर और मुझे कहाँ पर सुधारना है। तो ये सारे हमारे प्रिंसिपल्स हो गए, 9 प्रिंसिपल principles of Teaching. अगर आपको 16 मार्क्स में क्वेश्चन आता है तो आपने क्या करना है, इन सभी 9 पॉइंट्स को 2 या 3 लाइंस में इलेबोरेट कर देना, बस इतना इनफ हो जाएगा आपके लिए। ठीक है, अब हम देखेंगे maxims of Teaching कि टीचिंग के क्या मैक्सिम्स हैं। पहले हम पढ़ेंगे कि मैक्सिम होते क्या हैं। Okay, so maxim means a short statement of a general truth, principles और रूल ऑफ बिहेवियर। मैक्सिम्स का मतलब होता है कि एक छोटी स्टेटमेंट, ओके, या फिर एक ट्रुथ, एक सत्य, या फिर कोई प्रिंसिपल, कोई सिद्धांत है, या फिर बिहेवियर के कोई रूल हैं जिनको टीचर को फॉलो करना है। Okay, and maxims of teaching are the universally facts found out by the teacher on the basis of experience. Okay, so ये जो मैक्सिम्स एंड टीचिंग के यूनिवर्सल फैक्ट्स हैं और इनको किसने फाउंड किया है, टीचर्स ने अपने एक्सपीरियंस के बेसिस पर। Okay, and the knowledge of different maxims help the teachers to proceed systematically. अगर टीचर को टीचिंग के सभी मैक्सिम्स का नॉलेज होगा तो उससे जो टीचिंग का प्रोसेस होगा वो सिस्टमेटिकली प्रोसीड हो सकेगा, ईजिली आप टीच कर सकते हो स्टूडेंट्स को। ओके, तो एक एक करके सभी मैक्सिम्स को हमने डिस्कस करना है। जो मैक्सिम्स का क्वेश्चन है ये 2 मार्क्स में पूछा जाता है, ओके, या फिर 16 मार्क्स में भी आपको ये पूरा क्वेश्चन आ सकता है इन सभी का। सो फर्स्ट मैक्सिम है हमारा known to unknown, which means कि आप बच्चों को सबसे पहले वो थिंग्स पढ़ाओगे जो उनकी नोन है, उसके बाद आप अननोन पर लेकर जाओगे। फॉर एग्जाम्पल अगर बात करें आप ग्रामर की, ठीक है, जैसे आप बच्चों को नाउन पढ़ा रहे हैं, सो आप सबसे पहले नाउन का एग्जाम्पल दोगे। जैसे आप सभी बच्चों के उनके नाम पूछोगे, राम, श्याम, कविता, कुछ भी नाम हुए तो आप वो बताओगे कि बच्चों के ये नाम है। उसके बाद आप अननोन पर जाओगे। अननोन मतलब डेफिनेशन ऑफ नाउन।
तो हमने कहाँ से कहाँ प्रोसीड किया? Known to unknown. This is first maxim of teaching. फिर आता है सिंपल टू कॉम्प्लेक्स। पहले आप सिंपल थिंग्स बच्चों को पढ़ाओगे, उसके बाद आप कॉम्प्लेक्स पढ़ाओगे। जिस तरह से हमारा जो पूरा सिलेबस डिज़ाइन किया गया होता है उसमें भी जैसे सिक्स क्लास है आपकी, उसमें बिल्कुल बेसिक बेसिक थिंग्स होती हैं, बेसिक बेसिक टॉपिक्स होते हैं। बट अगर आप टेंथ की बुक उठा लो तो आप देखोगे उसमें कॉम्प्लेक्स टॉपिक्स होते हैं। तो जो हमारा टीचिंग का प्रोसेस आप देख सकते हो सिंपल टू कॉम्प्लेक्स प्रोसीड करता है। ओके, फिर आता है होल टू पार्ट्स। जैसे पहले हम कोई भी सिस्टम पढ़ा रहे हैं उसका हम होल पढ़ाएंगे, मतलब पहले उसको पूरा पढ़ाएंगे, उसके बाद उसके पार्ट्स को एक एक करके डिफाइन करेंगे। So this is next maxim of teaching. Next आता है हमारा सीन टू अनसीन। पहले आप उन पॉइंट्स को डिस्क्राइब करोगे या फिर उन थिंग्स को डिस्क्राइब करोगे जो बच्चों के सामने हैं, ठीक है, जो बच्चा देख सकता है। फॉर एग्जाम्पल जैसे हम बच्चों को पढ़ाते हैं, पहले हम प्लांट की मॉर्फोलॉजी पढ़ाते हैं, जो आउटर स्ट्रक्चर होते हैं उसके पहले मॉर्फोलॉजी पढ़ाते हैं, उसके बाद हम एनाटॉमी पर जाते हैं, जो अंदर वाले पार्ट्स होते हैं जो हम माइक्रोस्कोप वगैरह में देखते हैं। सो हम कैसे करते हैं, सीन टू अनसीन, ठीक है, ये भी एक मैक्सिम है टीचिंग का। नेक्स्ट आता है हमारा साइकोलॉजिकल टू लॉजिकल। पहले हम साइकोलॉजिकल वे से बच्चों पर फोकस करते हैं, उसके बाद हम लॉजिक्स को समझाते हैं उनको। Okay, next one concrete to abstract. Concrete का मतलब होता है मूर्त और एब्स्ट्रैक्ट मतलब अमूर्त। कंक्रीट यानी कि जिन थिंग्स को आप टच कर सकते हो, जिनको फील कर सकते हो, जिनको महसूस करते हो, आप पहले वो पढ़ाओगे बच्चों को। उसके बाद एब्स्ट्रैक्ट यानी कि जिनको हम सोचते हैं, जैसे फीलिंग्स हो गई, फेयर हो गया, बाद में आप उस तरह की चीज़ें पढ़ाओगे। पहले कंक्रीट जो आपके सामने है, जिनको आप टच कर सकते हो। Next one easy to difficult. ये तो बहुत ईजी है क्योंकि देखो हम पहले इजी थिंग्स पर चलते हैं, पहले हम जो भी इजी पॉइंट्स होते हैं वो एक्सप्लेन करेंगे, उसके बाद हम डिफ़िकल्ट पर जाएंगे और इसी तरह से हमारा जो पूरा टीचिंग लर्निंग का प्रोसेस है वो काम करता है। Okay, next one particular to general. पहले हम पर्टिकुलर पर्टिकुलर थिंग्स बच्चों को पढ़ाएंगे कि ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, उसके बाद हम जनरल आइडियाज़ पर जाते हैं जो जनरली बात कही जाती है उस पर। फिर आता है एनालिसिस टू सिंथेसिस। पहले एनालाइज किया जाता है और फिर उसके बाद एट द एंड सिंथेसाइज किया जाता है पूरे टॉपिक्स को। ओके, डेफिनेट टू इनडेफिनेट। पहले जो डेफिनेट पॉइंट्स हैं, डेफिनेट थिंग्स हैं, वो दिखाए जाते हैं, उसके बाद इनडेफिनेट जो बहुत सारी हैं, है ना। Next one empirical to rational. पहले एम्पेरिकल पॉइंट्स पर फोकस किया जाता है, उसके बाद रैशनल पर फोकस किया जाता है। ओके, सो ये हो गए हमारे कुछ maxims of Teaching जो आपने लिखने हैं। अगर आपको टू मार्क्स में आ गया तो आप इतना से एक्सप्लेन करोगे, अगर सिक्स में आ गया तो आपने इनमें से पाँच या छः पॉइंट्स को दो या तीन तीन लाइंस में डिस्क्राइब कर देना है। ओके, सो गाइस इस वीडियो में बस इतना ही। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी, वीडियो हेल्पफुल लगी होगी। अगर हेल्पफुल लगी है तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ डू सब्सक्राइब। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Bye bye, take care.